दोस्तों Excel के this amazing and powerful video में आप सब का स्वागत है जहां पर आज हम सीखेंगे data entry करना अब data entry एक बहुत important term है और साथ ही एक confusable term भी है क्योंकि maximum जो लोग होते हैं जो लोग freshly new computer related jobs के लिए जाते हैं वो लोग confused होते हैं कि actual data entry है क्या यह कितना साथ the biggest stuff है तो मैं आपको एक term clear कर दू कि data entry एक बहुत ही simple terms है data entry मतलब आपको कोई data दिया जाता है in a form of pdf या in a form of digital data और उस data को आपको excel में या computer की जिस भी software में बताया जा रहा है वहां पर simple type करके उसकी entry करना होता है that is the simple process of data entry तो data entry बहुत ही simple term है आपको data provide कर दिया गया है pdf में या hard copy में और आपको उसे देखके simply type करना है अब होता क्या है excel में जो लोग beginners होते है उन लोग को कुछ tricks या कुछ terms के बार में पता होना चाहिए जिसकी मदद से आप data entry को बहुत ही easily perform कर सको आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो medical related data होता है साथ इसमें मैं आपको कुछ tricks भी बताऊंगा जो कि आपके लिए beneficial हो सकते हैं तो make sure कि आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि ए वीडियो आपके लिए full of information होने वाला है तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं एस वीडियो को तो normally आ जाते हैं computer screen पे और यहां पर आ medicine related blink data मैंने आपे prepare क्या हुआ है अब इसमें से कही सारी terms है जो कि आपको confuse कर सकते हैं जैसे कि bash number क्या होता है hsn code क्या होता है या फिर यहां पर आप देख पा रहे हो कि मैंने यहां पर 300 के साथ pieces बगरा को mention क्या हुआ है तो काफी सारी terms है जो कि हम step by step समझेंगे और इस medicine blink data से related जो data है उसके entry आपको कैसे करना है उस term को हम बहुत ही अच्छे से समझेंगे सो simply क्या करते है हम आ जाते हैं sheet हो में जो कि बिल्कुल fresh और blank sheet है अब simply हम यहां पर columns को देख लेते हैं कि क्या क्या columns हम यहां पर डालने जैसे batch number, product name, manufacturer तो हम यहां simply आते हैं हमने यहां पर सबसे पहले लिखा क्या batch number इसके बाद हम यहां पर लिखते है product name इसके बाद हमने लिखा कि यह जो product है वो कौन से manufacturer से बना हुआ है, तो हमने यहां पर लिख दिया manufacturer, इसके बाद next time हम यहां पर लिखेंगे hsn code, तो यहां पर simply हमने लिखा hsn code, hsn code क्या होता है मैं भी आपको clear करूंगा, इसके बाद हमने यहां पर लिखा purchase rate, फिर हमने लिख दे हैं यहां हम सिंपली लिख देते हैं quantity, फिर हमने लिखा हैं यहां पर MRP, इसके बाद हम यहां पर लिखेंगे sales rate, इसके बाद हम यहां पर लिखेंगे manufacturer date, जिसे हम शौट में MGF करके लिखते हैं, तो हमने लिख दिया MGF date, और फिर हम यहां लिख देंगे expiry date, अब यहां पर इन सभी यहां पर auto fit column width, आप देखोंगे सारे के सारे columns हैं वो एक ही बार में तरीके से यहां पर adjust हो गए, इसके बाद हमें करना क्या है कि हमें सबसे mean term होता है यहां पर heading provide करना, तो इसके लिए अब देखो उपर में तो जगह है नहीं, तो आपको क्या करना है, keyword से simple, control key को hold करके ए हम इसे थोड़ा से यहां पर छोटा कर लेते हैं, जो keyword scan आपको देखने में आसानी हो यह क्या, इसके बाद हम इसे drag करेंगे जितने range में हमें हमारा heading चाहिए, इसके बाद simply हमको इसको merge करना है, और यहां पर हम लिख देंगे medicine billing data, हमने यह term लिखा, इसके बाद इसको select करन है, select करने के बाद इसे बड़ा कर देना है, जितने भी size में आपको इसे रखना है, जो भी font आपको यहां पर सबसे better लगता है, इसके लिए वो font आप यहां से choose कर सकते हो, suppose मेरे को font यह ज़्यादा better लग रहा है, तो हमने यह वाला font select किया, select करने के बाद जो भी इसका background color आ से हम कर देंगे bold, इसके बाद जहां तक आपको लगता है कि आपको data prepare करना है, उस range को आप select करोगे, और करोगे all border, आप देखो कि आपको जो format है, वो यहां पर बड़े ही अच्छे तरीके से यहां पर ready होगा है, अब simply हमें करना है, हमें यहां पर data को fit on करना है, सबसे पहल क्या है, कि अगर किसी भी हम medical device से medical product की बात करें, तो batch number से उस product से related, जो भी important information है, वो आप उसके थ्रूप get कर सकते हो, तो batch number बहुत ज़्यादा important होता है, फिलाल हम यहां पर अपने हिसाब से कोई भी batch number डाल देते हैं, सबस्पोज मैंने यहां डाल देते हैं, सबस्पोज एक batch number मैंने इसके यहां पर दे दिया, अब यह करने के बाद यहां पर आ जाता है product name, तो product name फिलाल में दे देता हूं, कोई भी comments हम यहां पर चूज कर लेता है, जिससे cross-in के बार में आप सब जानते हो, तो मैं यहां पर लिख देता हूं, manufacturer हमने डाल दिया, pendola, इसका manufacturer है, तो HSN code 6 digit का एक uniform code होता है, जिसके तुरू किसी भी product को एक classification provide किया जाता है, कि product क्या है और इसका क्या role play है, तो इसलिए HSN code बहुत ही जादा important होता है goods के मामले में, तो हम यहां पर लिख देता है 456523, यह हमने HSN code डाल दिया, इसका, next हम आता है purchase rate, कि अगर हम अपने respect में बात करें, कि यह जो product हमने बेशने के लिया है, तो पहले तो हम इसको खरीदेंगे, तो इसका purchase rate हमें कितना पड़ा, तो हमने आप डाल दिया, कि purchase rate हमें पड़ा है 120, और कितनी quantity ली है हमने इसके, तो हमने इसके quantity ली है boxes में, 100 boxes के, अब इसके बाद आपने product ले लिया quantity में इतना, फिर इसके MRP होगी, उसके कुछ न कुछ, माल लो यह अगर आपको 120 रुपे का बढ़ रहा है, तो उसके MRP होगी box पे कितनी 300, 200, 200, 400, जो कि customer को दिखाए देगा, तो यहाँ पे हमने डाल दे 300, इसके बाद next हम आता है sales rate, कि 300 रुपे है, तो आप उसके कितने में sale क होगे, तो जादा तर medical shops में आपने देखा होगा, कि 10% का discount या 20% का discount देकर, वो अपने product को sale करते हैं, तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे करना है equal, equal करने के बाद हम इस MRP को select करेंगे, और इसका 10% इसमें से minus करेंगे, तो हमने किया minus, bracket शुरू करना है आपको, और यह ज जैसे आप enter करोगे, तो 300 का 10% हुआ 30, वो minus हो जाएगा, और यहाँ sales rate आजाएगा 270 का, अब देखो, Excel में math और algorithm बहुत important है, और अगर यह आपको बार-बार confuse करते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको एक book recommend करना चाहूँगा, जो कि यह है a mind for numbers, and believe me, इस books में कुछ ऐसे terms है, जो कि आपके लिए काफी जादा फाइदेमंद है, जैसे मैं कुछ terms की बात करूँ, तो वो है कि अपने दिमाग के तरीके को समझना, या फिर कैसे आप अपने mind को और powerful बना सकते हो, और इन सबसे important, math और science की कुछ ऐसे secrets हैं, जो कि आपके काम को बहुत जादा आसान बना और सबसे बड़ी बात guys, जो कि आप सब को शौक कर देगी, कि एक बुक की भी अगर हम cost की बात करें, जहां पे 300-400 एक बुक की cost होती है, तो यहां पे जो आपको 10,000 से जादा books मिल रही है, इन सभी books के लिए आपको 1500 रुपे भी खर्च करनी की जोतनी है, पूरे साल के लि लेकिन यह जो offer है, यह सिर्फ जो पहले 250 users हैं, सिर्फ उनके लिए ही valid है, तो नीचे description में link दिया हुआ है, जहां से जाके आप इस app को install कर सकते हो, और फटा-फटी से subscribe कर लो, क्योंकि यह offer सिर्फ पहले 250 subscribers के लिए ही है, so go for Cuckoo FM, इसके बात बहुत ही important term होती है, medical products के मामल में, manufacturer date और expiry date, मतलब यह product बना कब है, और इस product को long lasting हम कितना use कर सकते हैं, तो यहां पे अगर हम manufacturing date की बात करें, तो हमने डाल दिया, 11-2022 को यह product बना है, और इसके expiry date है, यहां पे 30-12-2023, यह हमने डाल दिया, इसके expiry date, अब I hope कि जितने भी columns related data, इनके entry कैसे करने है, य यह आपको clear हो गया होगा, कि batch number क्या है, या फिर registration code क्या है, और यहां पे अपने sales rate में, जो यह direct minus 10% क्या है, यह कैसे होगा, यह आपको clear हो गया होगा, अब इसके बाद मैंने किया कि मैंने already यहां पे data fill on कर दिया है, ताकि इसमें हमारा ज्यादा time waste ना जाए, यहां पे ए simple आपको करना किया है, इस range को select करना है, select करने के बाद simple आप देखोगे ऊपर में, जो यह number section है, यहां पर यह आपको option मिलता है, coma style का, इस पर click करना है, जैसे आप click करोगे, यह देखो कि इसका format change हो जाएगा, यही same चीज़ आपको करना है, sales rate के साथ, हमने यहां पे किया, और इसके साथ भी यह term apply हो गई, अब आता है next term, pieces apply करने का, तो चाहे pieces apply करना हो, packet apply करना हो, जैसे मानलो यह boxes है, तो suppose मुझे boxes apply करना है, या फिर packet supply करना है, तो अब होता क्या है, कि अगर आप manually लिखने का सोचो, तो पहली बात तो आपका time बहुत ज़्यादा waste होगा, और दूसरा manual अगर आपने इसको किया, मतलब हाथ से अगर लिखने, ऐसे type किया, तो इसका disadvantage यह होता है, कि आप इसमें कोई भी formula apply नहीं कर पाऊगे, यह ध्यान रखना है, इसलिए हम इसमें manually apply नहीं करते, हम ही क्या करना है, इस पूरी range को select करना है, select करने के बाद आपको simply इस 100, 300, यह जो भी value है, उसके लिए, तो हम यहाँ पर देंगे hash, और फिर double quotes देंगे हम, उसके अंदर हम लिख देंगे packet, किस तरीके से, PKT, और double quote किया close, करेंगे ok, जैसे आप ok करोगे, आप देखोगे, कि इसमें packet सब के साथ एक बार में apply हो गया है, इसके बाद इसमें जो color आपको कुछ और रखना है, तो फिर आप इसमें जाओगे, और जो भी color आप apply करना चाहते हो, वो चिस आप apply कर सकते हो, यही same चिज अगर आपको इसके साथ करनी है, तो आप इसका भी color इस तरीके से change कर सकते हो, और text color ऐसे change कर सकते हो, और इस तरह से simply अगर आप कही medical related organization म में जो बुक मैंने आपको रिकमेंड की है तो उसमें मुझे जरूर बताना कि आपको सबसे जादा कौन सा चैप्टर पसंद आया फिलाल इस वीडियो के लिपसे इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू